Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 20th of February 2021. तो गाइज आज है तारीख 20 फरवरी 2021 और है सैटरडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले गाइज अगर आप लोगों को इस कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा और जाकर इसको ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोग को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्टली Telegram link दे रखा है, उस लिंक पे क्लिक करके भी आप जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे The Hindu newspaper मिल जाता है, बहुत सारे Daily Current Affairs के वीडियो के पीडीएफ मिल जाते हैं, बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। ये सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है, तो जाकर आप सभी चीज़ों को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। Now lecture में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर आज से डेली एमसीक्यू का वीडियो भी अपलोड होना स्टार्ट हो गया है। तो आज ट्वेंटी फेब का एमसीक्यू का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है। मैंने आपसे बोला था कि एक दो दिन में हम स्टार्ट करेंगे, तो बहुत सारे लोगों के डिमांड आई थी, बहुत सारे स्टूडेंट्स को चाहिए थी वीडियो, तो ये वीडियो ऑलरेडी अब यहाँ पे अपलोड होनी स्टार्ट हो चुकी है। तो डेली ये मॉर्निंग में चार बजे अपलोड हो जाया करेगा, ठीक है। ये डेली एमसीक्यू का वीडियो, तो इसको जाकर ज़रूर देखना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है, क्योंकि इस तरीके से इसको तैयार करा गया है कि सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। ओके, now बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर में एक मैप का क्वेश्चन देखते हैं। तो स्टार्ट करेंगे अपने एक मैप के क्वेश्चन के साथ। तो आज आप लोगों को मैप में जाकर देखना है नागालैंड को, नागालैंड की क्या एग्जैक्ट लोकेशन है, किस किस से ये बाउंड्री शेयर करता है, ये सारी चीज़ें मैप में एक बार अच्छे से देखने के बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप कर देना, जिससे आप लोगों को एक क्लैरिटी मिल जाएगी। ओके, now start करते हैं डिस्कशन। यह है सबसे पहला आर्टिकल और काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, क्योंकि यहाँ पर आ चुका है चाइना का स्टेटमेंट और चाइना ने कह दिया है कि भाई जो गालवान वैली के अंदर क्लैशेस देखे थे हम लोगों ने, ये तारीख है 15 जून साल 2020 में, जिसके बारे में हम काफ़ी बार डिस्कस भी कर चुके हैं कि पिछला साल क्या हुआ, इंडिया और चाइना के आपस में डिस्प्यूट देखने को मिला है। पूरे साल में हम लोगों को ये डिस्प्यूट देखने को मिले। साथ ही साथ 15 जून को ऐसी सिचुएशन देखने को मिली थी कि भाई हमारे भी 20 जवान शहीद हो गए थे, लेकिन उस टाइम पर चाइना के भी कुछ सोल्जर्स की डेथ हुई थी, लेकिन चाइना ने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया था। लेकिन आठ महीने बाद यहाँ पर चाइना इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहा है, तो वो चीज़ यहाँ पे बताई गई है। बीजिंग ने अपना जो ये चुप्पी थी, ये जो साइलेंस है, उसको ब्रेक कर दिया है आठ महीने बाद। भाई एलएसी पे जो क्लैश हुआ था उसके अंदर चाइना के सोल्जर्स भी मारे गए थे, और ये पंद्रह जून की बात है, ये क्लैश में हमारे जवान भी काफ़ी शहीद हुए थे, लेकिन इंडिया ने इस बात को नहीं छुपाया था, इंडिया ने क्लियरली इस बात को शो कर दिया था, ठीक है। और यहाँ पे हम लोगों ने बहुत सारे ऑनर वाले अवार्ड्स भी दिए थे जो भी हमारे जवान शहीद हुए थे। लेकिन यहाँ पे चाइना, इसके पीछे रीज़न क्या है कि चाइना इस तरीके से हरकतें क्यों कर रहा है, क्यों इसके पीछे यहाँ पर ये अपने सोल्जर्स जो इसके सोल्जर्स मरे हैं उनकी उनको छुपा क्यों रहा है। सबसे बड़ा रीज़न क्योंकि चाइना फिर सोचेगा कि भाई हम लोग कमज़ोर हैं, ठीक है, कि हमारे सोल्जर्स मरे हैं। एक बार जो एक्सेप्ट किया था चाइना ने पूरे इतिहास में एक बार एक्सेप्ट किया है कि वियतनाम में 1979 की बात है, वहाँ पर इसके सोल्जर शहीद हुए थे, ठीक है, वहाँ पे इसके सोल्जर्स मरे थे। उसके बाद जो है अभी तक यहाँ पे इसके सोल्जर्स कहीं पर भी नहीं मरे। तो इस तरीके से जो है यहाँ पर चाइना झुकना नहीं चाहता था, ये चीज़ें छुपा के चल रहा था। नाउ यहाँ पे अब इसको वापस से इन्होंने डिस्क्लोज करा है, तो ये चीज़ याद रखना। ओके, उसके बाद दूसरा आर्टिकल इसी के अंदर आप कह सकते हो इंक्लूड है, और दूसरे आर्टिकल में बताया जा रहा है जो डिसएंगेजमेंट का प्रोसेस था पेगोंगसो लेक पर वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। नाउ इंडिया और चाइना के जितने भी सोल्जर्स थे, स्टैंड ऑफ चल रहा था दोनों के बीच में, वो वापस से यहाँ पर आप कह सकते हो वो पीसफुली ख़त्म हो चुका है अब, और हम लोगों ने अच्छी तरीके से डिसएंगेज कर दिया है। और आज जो है tenth round of commander talk होने वाली है, तो आज हम और अच्छी तरीके से डिस्कस करने वाले हैं इन चीज़ों को। ओके, नाउ उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल ये वाला देख पाओगे आप लोग। बात करी जा रही है नासा ने अपना अभी एक रोवर लॉन्च किया जो कि मार्स मिशन के ऊपर, यहाँ पे जो मार्स है इसके ऊपर इसका रोवर जाएगा, ठीक है। तो नासा ने इसको लॉन्च किया था। नाउ यहाँ पे आप देख सकते हो ये मार्स के ऊपर एक परछाई सी दिख रही है, तो इससे ये इंडिकेट हो रहा है कि जो नासा का रोवर था वो इस पे पहुंचने वाला है और मार्स पर लैंड होने वाला है। तो ये पहली बार ऐसा हुआ है जो नासा ऐसा पहला स्पेस एजेंसी बन चुका है जिसने अपना ड्रोन फ्लाई किया है atmosphere of the another planet पर, यानी किसी और ग्रह पर अपना जो आप कह सकते हो ड्रोन को इसने लैंड करवाया है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है यहाँ पे एक आर्टिकल देखने को मिलता है ये वाला। अच्छा, ये वाला आर्टिकल गाइस अगर आप लोग को अभी भी क्लियर हो नहीं हुआ हो ना, तो इस वाले आर्टिकल के ऊपर मैं एक और वीडियो भी बनाऊंगा, सेपरेट वीडियो, तो आप लोग उसको भी जाकर देख सकते हो नासा के परसिवरेंस रोवर के बारे में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ज़रूरी भी है इस आर्टिकल को कवर करना, साइंस एंड टेक के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है। ओके ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल ये छोटा सा आपको आपको देखने को मिलेगा। बात करी जा रही है दिशा रवि के बारे में, हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं। दिशा रवि जो कि आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है, ये 22 साल की लड़की है, एक क्लाइमेट एक्टिविस्ट है जिसको अभी यहाँ पर कस्टडी में लिया गया। पा-, पहले 5 दिन की कस्टडी में लिया गया है। यहाँ पे आप देखोगे दिशा रवि को अब 3 दिन की जुडिशल कस्टडी के अंदर भेज दिया गया है। क्यों इनको ये कस्टडी में क्यों डाला जा रहा है? क्योंकि भाई इन्होंने क्या करा, आप मा-, आपको मालूम होगा एक इंटरनेशनल पर्सनैलिटी है जिसका नाम है ग्रेटा थनबर्ग, ठीक है। ग्रेटा थनबर्ग ने क्या करा था, एक टूल किट को शेयर किया था। क्या शेयर किया था? Tool kit. टूल किट क्या होती है? एक डॉक्यूमेंट होता है जिसमें जो भी इशू चल रहा है उसके बारे में सारी चीज़ें लिखी होती हैं। तो वो टूल किट था इंडिया के जो फार्म प्रोटेस्ट चल रहा है इंडिया का, उस चीज़ के बारे में उसमें लिखा हुआ था। अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने उस टील को, टूल किट को एडिट करा, दो लाइन उसके अंदर एडिट कर कर उसको शेयर कर दिया। तो दिल्ली पुलिस यहाँ पर जो है खड़ी हो गई और दिल्ली पुलिस ने यहाँ पर बोला कि भाई ये जो है कंट्री के खिलाफ है, कंट्री के अगेंस्ट ये सारी चीज़ें, तो उसी के बेसिस पे इनको अरेस्ट किया गया, कस्टडी में लिया गया, ठीक है। तो काफ़ी बार हम इसके बारे में डिस्कस भी कर चुके हैं, तो इसमें प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। नाउ पेज नंबर सेकंड की तरफ आएंगे। यहाँ पे कोई आर्टिकल है नहीं इतना इंपॉर्टेंट, बस यहाँ पे आप एक छोटा सा आर्टिकल ये वाला देख सकते हो, एक आपको क्लैरिटी होनी चाहिए और आप कहीं भी अपने आंसर राइटिंग में एस्से में इस्तेमाल कर सकते हो इन चीज़ों का। बात करी जा रही है जो क्राइम्स हैं वो कम हो चुके हैं लगभग 16% से, अगर हम देखें एज़ कंपेयर टू द 2019। साल 2019 में जो क्राइम्स थे वो काफ़ी ज़्यादा थे, लेकिन साल 2020 में जो है क्राइम्स काफ़ी हद तक कम हुए हैं दिल्ली के अंदर, ये चीज़ बताई जा रही है। लेकिन साइबर क्राइम जो है 2020 के अंदर काफ़ी बड़े हैं। अब यहाँ पे क्राइम कम होने का पीछे का एक बहुत बड़ा रीज़न भी है, वो है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक। कोरोना की वजह से यहाँ पर ये जो क्राइम्स हैं कम भी हुए हैं। क्यों? क्योंकि भाई कोई बाहर ही नहीं निकला, तो उस तरीके से जो है क्राइम्स हम लोगों को कम देखने को मिले हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि क्राइम्स नहीं हुए हैं, हुए हैं लेकिन कम हुए हैं। ओके, नाउ उसके बाद यहाँ पे बताया गया क्राइम जो अगेंस्ट वुमेन है वो भी थोड़ा सा डाउन आ चुका है। ऑब्वियस सी बात है, अगर क्राइम कम हुए हैं तो जो वुमेन के अगेंस्ट जो क्राइम्स हैं वो भी काफ़ी हद तक कम हुए हैं, लेकिन हुए ज़रूर हैं, ये याद रखना, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं हुए हैं। तो ये डेटा है कि भाई थोड़ा सा रिडक्शन हम लोग को इन चीज़ों में देखने को मिला है। ओके, नाउ बढ़ते हैं आगे। नाउ आते हैं पेज नंबर एट की तरफ, और पेज नंबर एट पे सबसे पहला आर्टिकल ये वाला जो कि हमने अभी बिल्कुल डिस्कस किया है पेज नंबर वन के ऊपर कि भाई चाइना ने एक्सेप्ट किया कि उसके चार पीपल लिबरेशन आर्मी के जो सोल्जर्स हैं वो गालवान वैली में उनकी डेथ हुई थी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिलेगा। बात करी जा रही है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च कर दिए हैं ढेर सारे इंफ्रा प्रोजेक्ट्स को केरला के अंदर। तो केरला के अंदर काफ़ी सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स लगाए जा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहला आप यहाँ पे देख पाओगे ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है केरला के अंदर, जिसमें क्या होगा 2000 मेगावाट का Pugalur Thrissur high voltage direct current power transmission corridor बनाया जाएगा, जिससे कि अच्छी तरीके से पावर की सप्लाई करी जाएगी। तो एक तो यहाँ पे डेवलपमेंट ये हो गया। दूसरा है प्राइम मिनिस्टर जो है हमारे, उन्होंने उद्घाटन कर दिया है वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू, किस चीज़ का, 50 मेगावाट का सोलर पार्क का, ठीक है। एक सोलर पार्क बनाया जा रहा है जिससे कि हम जो सोलर एनर्जी है उसका एक अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर सकेंगे। तो ये बनाया जा रहा है कासरगोड डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ये भी याद रखना केरला के अंदर है। उसके बाद एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बनाया जा रहा है अरुविकरा के अंदर। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहा है केरला, और ये सारी चीज़ें इनॉग्रेट करी हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। उसके बाद 427 करोड़ रुपए लगाकर 37 किलोमीटर का एक स्मार्ट रोड प्रोजेक्ट भी केरला के अंदर बनाया जा रहा है। उसके बाद integrated command and control centre भी बनाया जा रहा है। तो उसी के बेसिस पे बताया गया केरला के अंदर ढेर सारे इंफ्रा प्रोजेक्ट्स लगाए जा रहे हैं इस टाइम। नाउ उसके बाद नेक्स्ट एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट तो नहीं है अभी के लिए, बट ये कभी भी एडिटोरियल में आ सकता है, कभी भी इस पे इशू बन सकता है। बात करी जा रही है कर्नाटका ने क्या करा, अपने क्लास सिक्स्थ की जो टेक्स्ट बुक थी उसमें से दो पेज को ड्रॉप कर दिया, दो पेज निकाल दिए हैं। अब यहाँ पर आप देखोगे कौन से कौन से दो पेज निकाले गए, तो जो कर्नाटका है उसने विड्रॉ कर दिए अपने दो पेज एक लेसन से। लेसन का नाम है बर्थ ऑफ न्यू रिलीजन, जो कि क्लास सिक्स के टेक्स्ट बुक का एक पार्ट है। नाउ इसको निकाला गया। अब यहाँ पे ये बताया जा रहा है इन चीज़ों के ऊपर, इस इशू के ऊपर बोला ये जा रहा है कि कमेटी बैठाई जाएगी और कमेटी बैठाने के बाद जो है इस मैटर में वो कमेटी देखभाल करेगी क्या होना है, कैसे होना है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। नाउ कभी भी बड़ा इशू बन सकता है, इस वजह से मैंने आप लोगों को पहले से ही बेस क्लियर कर दिया है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, अभी हमने ये वाला आर्टिकल पेज नंबर वन के ऊपर ही डिस्कस किया था। दिशा रावी को तीन दिन के लिए जुडिशल कस्टडी के अंदर भेजा गया है, ये हमने बिल्कुल अभी डिस्कस किया। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल ये वाला आता है, ये वनडे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। बात करी जा रही है जो लिटिल शेफ हैं, इसने एक एशियन कुकिंग रिकॉर्ड बना दिया है। ये नौ साल का लड़का है जिसका नाम है हयन अब्दुल्ला। इसने एक सौ बहत्तर डिश बनाई हैं सिर्फ एक घंटे के अंदर। तो कोझिकोड में ये सारी चीज़ें देखने को मिली हैं और इसी के साथ यहाँ पर इसको ये लिटिल शेफ़ का टाइटल मिल चुका है और एशियन कुकिंग रिकॉर्ड इसने बना दिया। अब आने वाले टाइम पे इसका नाम ढेर सारे बुक्स ऑफ रिकॉर्ड में आ सकता है, जैसे कि इंडियन बुक्स ऑफ रिकॉर्ड के लिए इसने ऑलरेडी रिकॉर्ड बना दिया है, एशिया बुक्स ऑफ रिकॉर्ड के लिए भी इसने रिकॉर्ड बना दिया है। तो नाम याद रखना, ये वनडे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल आपसे आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। नाउ पेज नंबर नाइन की तरफ आएंगे। यहाँ पर बात करी गई है इंडिया और चाइना के बीच में, जो कि हमने अभी पेज नंबर वन पर डिस्कस किया है। उसी के बारे में बताया गया कि भाई जो इंडिया और चाइना के बीच में लगभग पिछले एक साल से डिस्प्यूट चल रहा था एलएसी पर, बॉर्डर पर, कि दोनों भाई जो दोनों के सोल्जर्स थे वो स्टैंड ऑफ पे थे, लगातार जो है आपसे आपस में खड़े हुए थे, जो टैंकर्स वगैरह वो भी बॉर्डर्स पर आ चुके थे। एक तरीके से ऐसा लग रहा था कि कभी भी इंडिया चाइना के बीच में काफ़ी अच्छा तरीके का डिस्प्यूट हो सकता है। लेकिन अब यहाँ पे फाइनली क्या हुआ कि भाई विड्रॉवल हो चुका है वहाँ पर जो भी एलएसी पे था। आप पिक्चर देख पाओगे, जो ये बॉर्डर की पिक्चर है, यहाँ पर अभी के टाइम पे कितना कंजस्टेड एरिया है, कैसे लोग यहाँ पर अभी हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख पाओगे एरिया बिल्कुल क्लियर कर दिया गया है, बिल्कुल साफ कर दिया गया है। तो वही बताया गया जा रहा है जो डिसएंगेजमेंट है वो प्रॉपरली हो चुका है और ये जो एग्रीमेंट है बिल्कुल अच्छी तरीके से सक्सेसफुली पूरा हो चुका है। और अगर हम बात करें यहाँ पर दूसरी चीज़ बोली जा रही है जो tenth round of corps commander की बातें जो होने वाली हैं, यानी कमांडर लेवल की टॉक होगी, ये दसवीं लेवल की होगी, ये मोल्दो के अंदर होगी। तो आज इन चीज़ों के ऊपर बातचीत करी जाएगी और थोड़ा सा हम लोग कहीं और जो जगह पर प्रॉब्लम चल रही है इंडिया चाइना के बीच में दूसरे बॉर्डर्स पर, वहाँ पर भी हम लोग कोशिश करेंगे डिसएंगेजमेंट हो जाए, यानी कि पीसफुली हम लोग आपस में अच्छी तरीके से डिसंगेज कर जाएं ताकि जो रिलेशंस है वो हम लोग मेंटेन कर सकें। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है तीन पुलिस वाले और जो तीन मिलिटेंट्स हैं इनकी जान गई है जम्मू कश्मीर के इंसिडेंट में। जम्मू और कश्मीर में लगभग तीन जगह पर अलग अलग तीन वायलेंस देखने को मिला, तीन इंसिडेंट देखने को मिला। तो आप लोग यहाँ पे पिक्चर देख पाओगे कितना बुरा हालत हो चुका है यहाँ पर। जो तीन वो जगह कौन कौन सी हैं जम्मू कश्मीर के अंदर, श्रीनगर, शोपियान और बुडगम। तो यहाँ पर इन तीनों ही जगह पर इस कश्मीर वैली के अंदर फ्राइडे में ये हम लोगों ने वायलेंस देखा और ये तीनों जगह पर अलग अलग वायलेंस हुआ है। तो उसी के लिए यहाँ पर बताया गया जो पुलिस वाले हैं उनकी जान गई है और मिलिटेंट्स है उसकी भी जान गई है, वो भी मरे हैं। ठीक है, नाउ यहाँ पर बताया गया जो inspector general of police Vijay Kumar है, इनके द्वारा बताया गया जो भी ये मिलिटेंट्स थे, ठीक है, ये मिलिटेंट्स के द्वारा जो हमला करता हुआ दिख रहा है, वीडियो वगैरह कैप्चर करी गई है, ये मिलिटेंट्स के द्वारा हमला करा जा रहा है। तो ये जो भी मिलिटेंट्स थे ये लोग अल बदर से बिलोंग करते थे, अल बदर से एफिलिएटेड थे, ये यहाँ पर बताया गया। ओके, नाउ उसके बाद आगे बढ़ते हैं पेज नंबर टेन की तरफ। पेज नंबर टेन पे आता है ये वाला आर्टिकल। बात करी जा रही है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एक माइलस्टोन है हमारे सेल्फ रिलायंट इंडिया के लिए। और ये बात किसने बोली है? ये बोली हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने। यानी आप लोगों को मालूम है अभी हम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को लेकर आए तो बताया जा रहा है जो हम आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़ रहे हैं उसमें एक बहुत बड़ा स्टेप, एक बहुत बड़ा माइलस्टोन बन सकता है ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। तो जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने फ्राइडे में बोला गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने डेवलप किया था सिस्टम एट विश्व भारती, जिसमें यहाँ पर उनकी कोशिश थी जो इंडियन एजुकेशन है उसको हम लोग काफ़ी स्ट्रांग बना सकें, फ्री बना सकें। तो इसी के बेसिस पे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी अब की बार वर्क करने वाली है और जो एजुकेशन पॉलिसी एक बहुत बड़ा माइलस्टोन होने वाला है इंडिया के आत्मनिर्भर भारत इनिशिएटिव में। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है ये वाला। बात करी जा रही है एक करोड़ वैक्सीन के डोजेस जो है हम लोग ऑलरेडी दे चुके हैं लगभग चौंतीस दिन के अंदर। हमने वैक्सीनेशन स्टार्ट किया था सोलह जनवरी से, आप लोगों को मालूम होगा। तो सोलह जनवरी से हमने वैक्सीनेशन स्टार्ट कर दिया था, तो उसमें हम लोगों ने कम से कम तब से अब तक एक करोड़ लोगों को ये वैक्सीन के डोजेस दे चुके हैं। हालांकि हम लोग टॉप पर हैं, अमेरिका से थोड़ा सा पीछे। अमेरिका ने थोड़ा सा कम टाइम में एक करोड़ लोगों को दे दिया था ये वैक्सीन, लेकिन हम लोग भी बिल्कुल पीछे नहीं हैं, काफ़ी ज़्यादा बराबर तरीके से चल रहे हैं। तो इस इसी तरीके से हम लोग को चलना पड़ेगा और कोविड फ्री बनाने की कोशिश पूरी करती रहनी पड़ेगी। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल आता है उत्तराखंड के डिज़ास्टर के बारे में। तो यूके के अंदर एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर देखने को मिला सात फरवरी को। तो जो चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये डिज़ास्टर हुआ था और इसमें जो काफ़ी सारे लोगों की जान गई है। तो डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ आर्टिकल आ रहा है, तो हमेशा यहाँ पे देखने को मिल रहा है जो लोगों की जान गई है वो बढ़ता जा रहा है। यहाँ पे एक सिक्सटी टू, सिक्सटी टू हो चुका है, तो बासठ लोगों की जान जा चुकी है अभी तक। यहाँ पे बॉडीज़ हम लोग को मिल चुकी हैं और अभी भी काफ़ी लोग मिसिंग हैं। ओके, उसके बाद पेज नंबर 11 की तरफ बढ़ेंगे, यहाँ पे पूरा का पूरा एडवर्टीजमेंट पेज है, यहाँ पे आप लोगों को इससे कोई लेना देना नहीं है। पेज नंबर 12 भी पूरा एडवर्टीजमेंट पेज है, यहाँ पे हमारे ये किसी काम का नहीं। पेज नंबर 13 की तरफ आएंगे, वर्ल्ड सेक्शन की तरफ। वर्ल्ड पेज पे एक आर्टिकल आता है, ये वाला बात करता है जो यूएस है वो भाई तैयार हो चुका है बातचीत करने के लिए ईरान डील को, ईरान डील के ऊपर। तो यहाँ पे मैं आपको ईरान डील समझाता हूँ, तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। देखो, ईरान के थ्रू ना एक डील करी गई थी, ईरान के लिए एक डील करी गई थी और वो डील करी गई थी बराक ओबामा के द्वारा, ठीक है। बराक ओबामा ने ईरान से एक डील करी थी, तो यूएसए और ईरान के बीच में डील हुई थी जिसको हम लोग बोलते हैं जेसीपीओए। इसके फुल फॉर्म है joint comprehensive plan of action. ये इसको हम लोग ईरान न्यूक्लियर डील भी बोलते हैं, इसका नाम याद रखना। अब ये जो डील करी गई थी बराक ओबामा के आ, साथ, अब यहाँ पे इस डील के अंदर बोला गया था ईरान से कि भाई ईरान देखो, ईरान के अंदर ना यूरेनियम बहुत ज़्यादा अच्छी मात्रा में पाया जाता है और यूरेनियम से ही एटॉमिक बम बनते हैं, परमाणु बम बनते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होते हैं। तो इस डील के अंदर ये सेट करा गया जो ईरान है वो यूरेनियम का एनरिचमेंट नहीं करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें डील्स में सेट कर दी गई थी। नाउ उसके बाद क्या हुआ, बराक ओबामा का टाइम ख़त्म हुआ, आ गए थे डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप ने क्या करा, इस डील से बाहर निकाल दिया यूएसए को, बोले यहाँ पे इस डील के अंदर की ज़रूरत ही नहीं है यूएसए के आनो, यूएसए को आने, आने की, ठीक है। ईरान तो वैसे भी यहाँ पे एनरिचमेंट नहीं कर सकता। और फिर डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कर दिया, ईरान के ऊपर सैंक्शंस के ऊपर सैंक्शंस थोप दिए और इसकी बहुत बुरी हालत कर दी थी ईरान की, ठीक है। और इस डील को हम लोग, इस ईरान न्यूक्लियर डील को पी फाइव प्लस वन भी बोलते हैं, तो याद रखना इसके अंदर परमानेंट फाइव कंट्रीज़ हैं, प्लस वन है, प्लस वन के अंदर जर्मनी आता है, तो ये बाद में ऐड हुआ था, इस वजह से हम लोग पी फाइव प्लस वन इसको डील बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब बेसिकली डोनाल्ड ट्रंप भी जा चुके हैं, नए प्रेसिडेंट आ चुके हैं जिनका नाम है जो बाइडन। अब जो बाइडन वापस से तैयार हैं, यानी कि इनके द्वारा बोला गया जो अमेरिका है वो बिल्कुल तैयार है ईरान डील में वापस से आने के लिए, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पर ईरान इतनी अच्छी तरीके से संभला नहीं है। ईरान यहाँ पर, ईरान एक तरीके से मना ही कर रहा है कि भाई ऐसा हम लोग इन फ्यूचर फिर से ये चीज़ें देख सकते हैं, लेकिन देखेंगे अभी आगे क्या होता है, आगे क्या सिचुएशन क्रिएट होती है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया के प्राउड के लिए काफ़ी बात है। तो बात करी जा रही है जो अभी मैंने आप लोगों को पेज नंबर वन के ऊपर बताया था, नासा का एक प्रेजर्वेंस मार्स प्रोजेक्ट था जो कि हम लोगों ने अभी ईजिली वहाँ पे पहुँचाया है। हमने एक पिक्चर देखा था, शेडो हो रहा था वहाँ पर, तो जो रोवर था वो लैंड होने वाला है मार्स के ऊपर। अब यहाँ पे इसके पीछे एक बहुत बड़ी पर्सनैलिटी का हाथ है, ये पिक्चर आप लोग देख सकते हो, इनका नाम है स्वाति मोहन। ये एक इंडियन अमेरिकन है जिनका बहुत बड़ा हाथ है नासा रोवर के मार्स लैंडिंग के ऊपर, यानी जो मार्स के ऊपर ये लैंडिंग हुई है रोवर की, तो ये इंडियन पर्सनैलिटी की वजह से ये काम हुआ है। और ऑब्वियस सी बात है, आप लोगों को मालूम होगा नासा के अंदर आधे से ज़्यादा जो साइंटिस्ट हैं वो हैं इंडियन। ओके, ना उसके बाद आते हैं पेज नंबर 14 की तरफ, that is business section. Economy से रिलेटेड आर्टिकल्स होंगे यहाँ पे जो हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले बात करी गई है केर्न केस के बारे में। तो जो केर्न एनर्जी एक कंपनी है, इसका बहुत टाइम पहले से केस चल रहा है इंडिया और केर्न एनर्जी का। तो ये केस पहले हुआ था आर्बिट्रेशन कोर्ट में, तो उसके अंदर इंडिया हार गया था और इंडिया को जो है काफ़ी हद तक पैसा पे करना था और तो वो पैसा अभी तक इंडिया ने इसमें पे नहीं किया। लेकिन यहाँ पे सरकार क्या कर रही है, गवर्नमेंट ने कोशिश कर रही है, गवर्नमेंट ये बोल रही है कि ये लोग क्या करेंगे, एक वापस से फाइल अपील करेंगे इस केर्न आर्बिट्रेशन अवार्ड के लिए, ठीक है। वापस से फाइल अपील करी जाएगी और यहाँ पर ये चीज़ें देखी जाएगी। और यहाँ पे आप देख पाओगे जो केर्न एनर्जी एक कंपनी है, ये ये बोल रही है कि भाई ये जो इंडिया के ओवरसीज़ एसेट्स हैं, जो भी वहाँ आसपास विदेश में जो एसेट्स हैं वो उसको सीज़ कर लेगी अगर न्यू दिल्ली ये अवार्ड नहीं देता है तो। यानी कि ये जो आ, हारा था, इतना पैसा पे करना था, अगर ये इंडिया ये पैसा नहीं देगा तो फिर इसके एसेट को सीज़ कर लिया जाएगा। तो उसको देखते हुए यहाँ पे गवर्नमेंट अब यहाँ पे अपील कर रहा है एक केस आर्बिट्रेशन अवार्ड के लिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है ये वाला, बात करी जा रही है इंडियन आईटी वर्कर्स को बहुत सारा बेनिफिट मिल सकता है एक यूएस के इमिग्रेशन बिल के साथ। यूएस का इमिग्रेशन बिल क्या होता है, यानी कि अगर आपको लाइफ मेंबरशिप चाहिए, वहाँ पर रहना है तो यूएसए के अंदर, तो आपको यहाँ पे ये ये चाहिए होता है। तो उसके बिल, ये उसके लिए यूएस का इमिग्रेशन बिल आया और उसकी वजह से बताया जा रहा है कि जो इंडिया के वर्कर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। तो सबसे पहले आप लोग देख पाओगे जो भी लोग इंतज़ार कर रहे हैं लगभग 10 साल से अपने ग्रीन कार्ड का, तो अब उनके पास मौका आ चुका है कि वो लोग आराम से थाउजेंड्स ऑफ वर्कर्स जो हैं उनको बहुत सारा बेनिफिट मिलेगा कि वो लोग जाकर अब रह सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल ये वाला बताता है कि भाई जो गोल्ड प्राइस है, सोने का प्राइस है, वो काफ़ी हद तक गिर रहा है, ठीक है। हम लोग देख रहे हैं डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ अमाउंट जो है वो गोल्ड के प्राइसेस पर डिक्लाइन हो रहा है, तो उसकी वजह से जो बिक्री है, जो सेल है, उसके अंदर बूस्टअप देखने को मिला है, ठीक है। ये बताया गया कि जो बूस्टअप देखने को मिला है जिसकी वजह से और काफ़ी ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट पड़ा है इसके सेल के ऊपर, ठीक है। नाउ अब चलते हैं अपने एडिटोरियल सेक्शन की तरफ, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। तो यहाँ पे आ गया एडिटोरियल सेक्शन और ये हमारा जो वीडियो का एनालिसिस है इसके अंदर एडिटोरियल सबसे खास पॉइंट है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, क्योंकि बहुत लोगों को पसंद आता है जो करंट डे वाले यानी कि आज के दिन के जो एडिटोरियल्स हैं, इनको हम लोग आज के दिन पे एक ओवरव्यू लेंगे, देखेंगे ये एडिटोरियल क्या कहना चाहता है, एक शॉर्ट एनालिसिस करेंगे और कल इसका हम लोग थोड़ा सा डिटेल रिवीजन करेंगे, ठीक है। तो एडिटोरियल इस तरीके से दो बार कवर हो जाते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है एडिटोरियल। चलो देखते हैं, अभी पहले आज के एडिटोरियल का हम ओवरव्यू लेंगे, फिर जो हमने कल के एडिटोरियल का ओवरव्यू लिया था उसको आज हम डिटेल में रिवाइज करेंगे। तो सबसे पहले जो एडिटोरियल आते हैं, दोनों एडिटोरियल एक ही चीज़ के ऊपर, एक ही टॉपिक के ऊपर हैं और दोनों के अंदर बात करी जा रही है बेसिकली एक, एक डिफेमेशन, एक केस हुआ है, ठीक है, आप कह सकते हो केस है। केस का नाम है प्रिया रमानी केस। अब इस केस के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि आप लोग को जानने के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी पड़ सकती हैं। तो प्रिया रमानी केस जिसके ऊपर आज का हमने थंबनेल भी लगाया है, एक प्रिया रमानी एक जर्नलिस्ट थी, ठीक है, अभी हैं भी, तो फिलहाल ये केस जीत चुकी हैं इस समय। तो हुआ क्या था, मैं आपको थोड़ा सा केस समझाता हूँ। प्रिया रमानी है, दूसरा है एम के अकबर, एम जे अकबर, तो इन दोनों के बीच का ये डिस्प्यूट है। हुआ क्या था कि भाई एक प्रिया रमानी एक जर्नलिस्ट हैं और एम जे अकबर हमारे फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर रह चुके हैं। तो एम जे अकबर ने इनको इंटरव्यू के लिए बुलाया था, जॉब इंटरव्यू के लिए बुलाया था। ये बात है 1993 की। देखो कहीं कहीं पे डेटा 1993 दे रखा है, कहीं पे 1997 दे रखा है, कहीं पे 1995 दे रखा है, सब जगह अलग अलग डेटा दे रखा है, लेकिन जो न्यूज़पेपर में आया हम उसको कवर कर लेते हैं। जो दिसंबर 1993 की बात है कि भाई इनको जॉब इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था और उसके अंदर यहाँ पे जॉब इंटरव्यू के लिए गई, ये गई थी जो प्रिया रमानी, ये कहाँ पे गई थी, मुंबई के अंदर एक 5 स्टार होटल ओबरॉय होटल, सभी को मालूम होगा, ठीक है। तो वहाँ पर ये गई थी। अब इनके द्वारा ये बताया गया, जो प्रिया रमानी है, जब ये इंटरव्यू के लिए गई तो इनका इंटरव्यू कम हुआ, ऐसे लग रहा था कि वो डेट पर हैं, ठीक है, और इनको आप कह सकते हो सेक्सुअली हैरेस करा गया, इनके द्वारा ये बातें बोली गई। नाउ अब यहाँ पे पहले तो काफ़ी टाइम तक चुप रहीं, लेकिन उसके बाद इन्होंने एक आर्टिकल लिखा साल 2017 के अंदर। 2017 में इन्होंने अक्टूबर 12 को एक आर्टिकल लिखा वोग इंडिया के अंदर कि भाई, लेकिन पहले तो इन्होंने एम के अकबर का नाम नहीं लिया था, ठीक है, जो एम जे अकबर हैं इनका नाम नहीं लिया था इस आर्टिकल के अंदर, लेकिन इनडायरेक्टली बता दिया था कि भाई इनको सेक्सुअली हैरेस करा गया है, ये सारी चीज़ें करी गई हैं। लेकिन 2017 के बाद 2018 में इन्होंने पूरी तरह से ट्विटर पर डिस्क्लोज कर दिया कि भाई एम जे अकबर के द्वारा इनको सेक्सुअली हैरेस करा गया है, ठीक है। अब ये चीज़ सुनने के बाद क्या करा, जो एम जे अकबर हैं उन्होंने 17 अक्टूबर को क्या करा, फाइल केस कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने क्या करा, एक डिफेमेशन का केस कर दिया इनके अगेंस्ट कि भाई मेरी रेपुटेशन ख़राब हो रही है, वो इस तरीके का डिफेमेशन केस कर दिया था। नाउ अब ये जो डिफेमेशन केस किया तो इसी के केस का वर्डिक्ट आया है, ये 2 दिन पहले इसका वर्डिक्ट आया है और उसमें बताया गया कि भाई जो डिफेमेशन का केस ये एम जे अकबर हैं ये हार चुके हैं और जो वो वेमेन है प्रिया रमानी वो जीत चुकी है, ठीक है। तो बहुत सारी वेमेन है आज के टाइम पर जिनको इसमें बहुत ज़्यादा पावर मिलेगी इस केस से, जिनको भी वर्क प्लेस पर जहाँ पर भी काम कर रही हैं हैरस करा जाता है तो उनको बहुत सारी पावर देखने को मिल सकती है। अब उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी जगने को देखने को मिलेगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट एडिटोरियल बिल्कुल इसी चीज़ के ऊपर है, डिफेमेशन एज अ क्राइम के बारे में। तो इनको मैंने आपको एक ओवरव्यू के बजाय मैंने आर्टिकल समझा दिया, तो कल हम इसका फिर से एक रिवीजन करने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर ये वाला तो डिस्कस नहीं करेंगे, पॉलिटिकल रिलेटेड आर्टिकल है। बात करी जा रही है आई आई टीज़ के बारे में, ठीक है। आई I T, I I Ts की क्या सिचुएशन है आज के टाइम पर, आई आई टीज़ को बारे में हम लोग को वापस से सोचना पड़ेगा और जो आई I T है उनके क्वालिटी के ऊपर और, और चीज़ों के ऊपर हमें फोकस करना पड़ेगा, तो इसको हम लोग कल अच्छी तरीके से रिवाइज करेंगे। ओके, उसके बाद यहाँ पर ग्राउंड ज़ीरो आता है, आज सैटरडे है, सैटरडे में ग्राउंड ज़ीरो आता है तो इंपॉर्टेंट तो नहीं होता है, बस इसके बारे में आप लोगों को सभी मालूम है। चमोली डिस्ट्रिक्ट यूके के अंदर क्या डिजास्टर आया था ये उसी के बारे में बताया गया है पूरी तरह से, काफ़ी बार हम डिस्कस कर चुके हैं इसके बारे में। ओके, चलो अब हम कल के एडिटोरियल्स का एक रिविजन ले लेते हैं।
तो भाई ये है कल के एडिटोरियल, कल हमने इनका ओवरव्यू लिया था, आज थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे। सबसे पहला एडिटोरियल बात करता है इन्फ्लेशन के बारे में। तो इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन इस तरीके से सेट करा जाना चाहिए जिससे कि इकोनॉमी के ऊपर बुरा असर ना पड़े, उसी के बारे में बताया गया। नाउ बात करी जा रही है यहाँ पे मैक्रो इकोनॉमी के बारे में। तो आपको दो कॉन्सेप्ट क्लियर करने की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है। देखो इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको जानना है कि भाई ये माइक्रो इकोनॉमी क्या होती है और ये मैक्रो इकोनॉमी क्या होती है। तो मैक्रो इकोनॉमी जो कि बड़े लेवल पर होती है, अगर हम बात करें पूरे के पूरे कंट्री लेवल पे होती है, कंट्री लेवल पे देखी जाती है, उसको बोलते हैं हम मैक्रो इकोनॉमी। माइक्रो इकोनॉमी जो कि स्मॉल लेवल यानी हाउस होल्ड लेवल पर देखी जाती है, ठीक है। अगर एक प्रॉपर डेफिनेशन की अगर हम बात करें तो माइक्रो इकोनॉमी की डेफिनेशन होगी when we study about different kind of economic activities at the level of small level, ठीक है। तो हम लोग जब स्मॉल लेवल पर देखेंगे तो वो होगी माइक्रो एक्टिविटीज़, और माइक्रो इकोनॉमिक्स जब बड़े लेवल पर देखेंगे वो होता है मैक्रो इकोनॉमिक। तो मैक्रो इकोनॉमिक यानी पूरे कंट्री के लेवल को इस चीज़ का नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, इस तरीके से हम लोग को इन्फ्लेशन को सेटअप करना चाहिए। और इन्फ्लेशन को सेट करने के लिए जो हमारी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है, ठीक है, वो चीज़ें सेट करती है और उसने एक चीज़ सेट कर रखी है फोर प्लस माइनस टू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इन्फ्लेशन हमें हमेशा इस चीज़ के ऊपर देखा जाता है। इन्फ्लेशन जो है चार रहेगा, कम से कम जो है चार होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा छः होना चाहिए। अगर इसके पीछे इसके ज़्यादा कम हो रहा है, इससे ज़्यादा, इससे कम हो रहा है या इससे ज़्यादा हो रहा है, तो वो कहीं ना कहीं अफेक्ट करेगा कंट्री को। ओके, उसके बाद पेज नंबर सिक्स की तरफ यहाँ पर फिर से नेक्स्ट एडिटोरियल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट एडिटोरियल के अंदर बात करी गई है सुप्रीम कोर्ट को लेकर, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट आज के टाइम पर ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। बात करी जा रही है आज के टाइम पर सुप्रीम कोर्ट जो है इस तरीके से काम कर रहा है कि भाई कहीं और जजमेंट दिया हुआ दूसरी जगह पर अप्लाई नहीं हो पा रहा। देखो सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था शाहीन बाग केस के ऊपर, शाहीन बाग का केस हुआ था। इसके बारे में अगर आपको लोगों को नहीं मालूम है शाहीन बाग के ऊपर, तो मैंने एक वीडियो बनाया था पिछले साल अक्टूबर के टाइम पर। तो आप लोगों को क्या करना है, यूट्यूब पर टाइप करना है Supreme Court verdict on Shaheen Bagh by Deepak Yadav education, आपको वो वीडियो मिल जाएगा, जाकर देख लेना। तो जो शाहीन बाग का केस हुआ था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि भाई जो लोगों के पास पूरा का पूरा हक है प्रोटेस्ट करने का, प्रदर्शन करने का पूरा हक है, लेकिन उन्हें प्रदर्शन पीसफुली करना है, शांति स्वभाव से प्रदर्शन करना है, ठीक है। और प्रदर्शन इस तरीके से करना है कि भाई जो दूसरे लोग हैं, जो पब्लिक है, उसको परेशानी ना हो, ठीक है। अब यहाँ पर लेकिन उसके बाद देख पाओगे आप सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट CAA के अंदर क्या सिचुएशन देखने को मिली, प्रदर्शन करने ही नहीं दिया जा रहा है। फार्मर प्रोटेस्ट, फार्मर प्रोटेस्ट जो आज के टाइम पर ये प्रोटेस्ट चल रहा है, प्रदर्शन चल रहा है, कोशिश हमारी जारी है कि भाई इस प्रदर्शन को हम ऐसे ही ख़त्म कर दें, तो भाई क्यों, राइट टू प्रोटेस्ट है ना सबके पास। तो इस तरीके से यहाँ पे सिचुएशन देखने को मिल रही है कि भाई पहले क्या डिसीजन आ चुका है और अब यहाँ पे अप्लाई नहीं हो रहा है। और इससे देखो आर्टिकल 19 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो हमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का ज़रिया देता है कि भाई हमारे पास पूरे पूरे राइट्स हैं, हमारे पास हक है कि हम अपने आप को पीसफुली एक्सप्रेस कर सकें, ठीक है। लेकिन आज के टाइम पर ऐसी सिचुएशन देखने को नहीं मिल रही है, बवाल एक से एक हो जाता है जहाँ पे भी प्रोटेस्ट होता है। इसी तरीके का एक दिशा रावी का केस देखने को मिला था जो भी हमने डिस्कस किया था। बाईस साल की लड़की है, ओल्ड क्लाइमेट एक्टिविस्ट है, इसको भी यहाँ पे गिरफ्तार किया गया।
इसके प्रति प्रोटेस्ट चल रहा है काफ़ी ज़्यादा। तो यहाँ पे कोर्ट जो है अच्छी तरीके से स्टेप नहीं उठा पा रहा है, कोर्ट आज के टाइम पे जो है काम सही से नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे वही बताया गया। उसके बाद शाहीन बाग का केस मैंने आप लोगों को बता ही दिया। तो जजमेंट जो है इसने एक कोई भी सोल्यूशन नहीं देता। आज के टाइम पे कोर्ट जो है ना मीडिएशन का काम कर रहा है, यानी कि बात को ना उसका कोई सोल्यूशन निकाल पा रहा है, सिर्फ एक मीडिएट करके छोड़ दे रहा है, ठीक है, कि भाई केस जो है ऐसे का ऐसा ही लटका रहे, उसको मीडिएट कर दिया, छोड़ दिया। तो इस तरीके से आज के टाइम पे हम सुप्रीम कोर्ट को देख रहे हैं फार्मर प्रोटेस्टिंग को लेकर और ये सारी चीज़ों को लेकर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है आर्टिकल ये वाला है, बात करी जा रही है यहाँ पर किरण बेदी के बारे में। तो अभी आप लोगों को मालूम है किरण बेदी लेफ्टिनेंट गवर्नर थी किसकी, पुडुचेरी की। अब वहाँ सर इनको हटा दिया गया है, उनके पद से हटा दिया गया। और उसके पीछे का रीज़न ये भी बताया जा रहा है कि जो चीफ मिनिस्टर हैं वहाँ के वी नारायण नारायण स्वामी, तो इनके इनसे जो रिलेशनशिप थे किरण बेदी के वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब थे, इनसे रिलेशन अच्छे नहीं रहते थे। हालांकि किरण बेदी ने काफ़ी अच्छे काम किए हैं, जैसे कि सैनिटेशन को लेकर या फिर वाटर बॉडीज़ को लेकर, ट्रांसपेरेंसी को लेकर, लेकिन फिर भी जो चीफ मिनिस्टर है उसको किसने इलेक्ट किया है, पब्लिक ने इलेक्ट किया है। अब पब्लिक से जो है रिलेशन अच्छे नहीं है, एक तरीके से हम अगर कहें किरण बेदी के रिलेशन चीफ मिनिस्टर से अच्छे नहीं थे, ठीक है, आपस में इनके जो है वर्ड्स की वॉर चलती रहती थी हमेशा। तो फिर एक तरीके से कह सकते हो पब्लिक ने चीफ मिनिस्टर को इलेक्ट किया है तो पब्लिक से इनके भेदभाव हो गए। तो यहाँ पे इस तरीके से जो है ये टिक नहीं पाई और उसके बाद यहाँ पे इनको रिमूवल इनको रिमूव कर दिया गया है, इनको हटा दिया गया है अपने यूनियन टेरिटरी के पद से। नाउ उसके बाद नई लेफ्टिनेंट गवर्नर बनने वाली हैं इसकी, वो है तमिलिसाई सौंदरराजन, तो इनका नाम भी याद रखना, नई लेफ्टिनेंट गवर्नर बनेंगी इसकी। ओके, और इसी के बेसिस पे आज का हमारा जो कल वाला था, सॉरी, ये जो कार्टून पिक्चर था, कार्टून पिक्चर आप देख पाओगे जो पुडुचेरी है, पुडुचेरी के अंदर से राजभवन के अंदर से जो है किरण बेदी को निकाल कर बाहर दिया जा रहा है, बाहर हटा दिया जा रहा है, तो उसी के बेसिस पे ये कार्टून पिक्चर आया था। नाउ उसके बाद लास्ट आर्टिकल बात करता है make peace with nature now, यानी जो नेचर है आज के टाइम पर प्रकृति है, उसके साथ हम लोगों को अच्छी तरीके से रहना पड़ेगा, अदरवाइज़ जो है वो रिटर्न में आपको काफ़ी ज़्यादा खतरा ही देगी। और आज के टाइम पे अगर हम देखें कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से काफ़ी बुरा हाल हो सकता है, ज़्यादा ज़्यादा बुरा हाल हो सकता है अगर हम प्रकृति के साथ खिलवाड़ करेंगे तो। आज के टाइम पे देखें तो इकोनॉमिक सॉरी एनवायरनमेंट के अंदर तीन बहुत बड़े क्राइसिस देखने को मिलते हैं, जैसा कि क्लाइमेट चेंज हो गया, नेचर का लॉस हो गया और पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन देख पाओगे, सॉइल पोल्यूशन देख पाओगे, वाटर पोल्यूशन देख पाओगे, तो इन तीनों चीज़ों का पोल्यूशन। तो यहाँ पे आज के टाइम पर ये तीनों काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रही हैं। कोविड नाइन्टीन तो था, ख़त्म हो गया, लेकिन ये चीज़ें काफ़ी लंबे समय तक आने वाले टाइम पर हम लोग को फेस करने को मिलेगी अगर हम लोग अपनी सिचुएशन को नहीं सुधारेंगे तो। और आज के टाइम पर हम लोग देख पा देख पाओगे कि बहुत सारा पोल्यूशन को एमिट करते हैं, ग्रीन हाउस गैसेस निकलती हैं, तो लगभग हर साल जो है गर्मी बढ़ती जा रही है, हर साल दो तीन डिग्री से सेल्सियस बढ़ता जा रहा है, तो ये काफ़ी ख़तरनाक बात हो जाती है हम सभी के लिए। हमने अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के सेट कर रखा है, सत्रह गोल सेट करे थे कि भाई दो हज़ार तीस तक हम इन गोल्स को अचीव करेंगे, अपना एक अच्छा सा पूरी पूरे वर्ल्ड को अच्छी तरीके से निपटाएंगे, ठीक है। निपटाने का मतलब यह है अच्छी तरीके से जो है चीज़ों को टैकल करेंगे।
और जितनी भी प्रॉब्लम्स है साथ में मिलकर फेस करेंगे। और लेकिन ऐसी कुछ चीज़ें देखने को मिल नहीं रही हैं। लेकिन अगर ऐसा ही रहा तो आने वाले टाइम पे बहुत बड़ी सिचुएशन हम लोग देख सकते हैं इन इस एनवायरनमेंट की वजह से, ठीक है। और एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करके हमें चलना ही पड़ेगा, ऐसे स्टेप उठाने पड़ेंगे ताकि जो एनवायरनमेंट है उसको नुकसान ना पहुँचे। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो भी डेवलप्ड कंट्रीज़ है जिनके पास अच्छा खासा पैसा है वो क्या करे, लगभग पैसा दे दे। जो भी डेवलपिंग कंट्रीज़ है, जो छोटी मोटी कंट्रीज़ हैं, उनको पैसा दिया जाए, वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करी जाए ताकि वो लोग क्लाइमेट चेंज से लड़ सकें, क्योंकि क्लाइमेट चेंज की आज के टाइम पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो इस साल हम लोग को क्या करना है, एक पीस बनाना है, एक शांति बनानी है नेचर के साथ, और नेचर को हमें शांत करना है, क्योंकि आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा आप देख पाओगे एनवायरनमेंट है वो ख़राब हो चुका है। ओके, तो इसी के साथ होता है आज का हमारा न्यूज़पेपर एनालिसिस समाप्त। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नाउ मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.